नमस्कार दोस्तों, लुसेंट gk के क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। mcq टेस्ट है, फ्री टेस्ट पेपर है। आप अपना नॉलेज चेक करिए कि आपके कितने प्रश्न सही आते हैं। अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर आए हैं, सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आए हैं। चलें स्टार्ट करें। चलिए तो चेक करिए आपसे कितने क्वेश्चन बनते हैं। मानव शरीर रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज़ क्या होते हैं? तो जो एंटीबॉडीज़ होते हैं ये आपके proteins, option number B proteins antibodies. अगला क्वेश्चन देखिए, सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो सेरेब्रम ये आपका मस्तिष्क से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी मस्तिष्क प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विरंजक चूर्ण एक यौगिक है, उसका सूत्र क्या होता है? तो विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है आपका C A O C L two. Option number C C A O C L two प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा विरंजक चूर्ण के लिए। यदि कोई वस्तु की विशेष अवस्था के कारण उसमें कार्य करने की जो क्षमता होती है उसे उस वस्तु की क्या कहते हैं? तो कार्य करने की क्षमता को राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? स्थितिज ऊर्जा। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नॉर्मल ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन का द्रवीभूत मिश्रण क्या कहलाता है? तो नॉर्मल ब्यूटेन को मिलाएंगे और आइसोब्यूटेन को मिलाएंगे तो द्रवित petroleum gas. Option number D यहां पर राइट आंसर है। पुष्प के जनन चक्र हैं, तो पुष्प के जनन चक्र आपके पुमंग और जायंग हैं। ऑप्शन नंबर ए पुमंग और जायंग राइट आंसर हो जाएगा। वक की संरचना तथा क्रियात्मक इकाई इनमें से क्या है? तो वक की क्रियात्मक इकाई आपकी वक नलिका। ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। क्लोरीन बुझे हुए चूने के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है? तो क्लोरीन को बुझे हुए चूने के साथ प्रतिक्रिया कराएंगे, ब्लीचिंग पाउडर बनेगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। मोलास्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? तो मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन कॉन्कोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी कॉन्कोलॉजी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्न में से किसमें नाइट्रोजन पाया जाता है? तो नाइट्रोजन पाया जाता है आपका प्रोटीन में। ऑप्शन नंबर बी प्रोटीन में नाइट्रोजन पाया जाएगा। एक शैल पत्थर के पीले अथवा लाल रंग में परिवर्तित होने का कारण क्या है? तो शैल के पीले अथवा लाल रंग में परिवर्तित होने का कारण ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। किसी परिघटना के, किस परिघटना के कारण वातावरण में मरीचिका या मिराज दिखाई देता है? तो मिराज दिखाई देता है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। नवजात शिशु को दी जाने वाली ट्रिपल वैक्सीन शिशु को किससे प्रतिरक्षित करती है? तो ये काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया से उसको रक्षा करती है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। एक अपारदर्शी वस्तु के रंग का कारण वह रंग है जिसे वह, तो एक अपारदर्श, अपारदर्शी वस्तु के रंग का कारण वह है जिसको वो परावर्तित कर देगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यदि कोई चीज़ हरे रंग की दिख रही है तो वो हरे रंग को परावर्तित कर देता है, बाकी किसी को नहीं करता परावर्तित। निम्न में से कौन डीएनए अणु का एक घटक नहीं है? तो डीएनए अणु का घटक आपका यूरेसिल नहीं है, बाकी तीनों आपके डीएनए अणु के घटक हैं।
निम्न में से कौन सा एक मानव नेत्र का भाग नहीं है? तो मानव नेत्र का भाग आपका फीमर नहीं है। फीमर कहाँ पर पाई जाती है, किस अंग में? कमेंट करके बताइए। जितने भी इंटेलिजेंट बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं, एक दो साल से तैयारी कर रहे हैं, ये दसवीं का क्वेश्चन है, कक्षा दसवीं का क्वेश्चन है। फीमर शरीर के किस अंग का भाग है, कमेंट करके बताइएगा। नागफनी में प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है, तो नागफनी में प्रकाश संश्लेषीकरण ये आपका पर्ण का स्तंभ द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर बी पर्ण का स्तंभ प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर है। हाइड्रोजन बम किस, किसने विकसित किया था? तो हाइड्रोजन बम विकसित किया था आपके एडवर्ड टेलर ने। Option number C Edward Teller right answer है। सबसे विशाल जीवित स्तनपायी कौन सा है? तो नीली व्हेल सबसे विशाल जीवित स्तनपायी है। Option number C right answer है। तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है, तो तत्वों की प्रकृति को ज्ञात करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यासीकरण के द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। Option number A right answer है। प्रकाश संश्लेषण में विमोचित ऑक्सीजन उत्पन्न होती है, तो ये ऑक्सीजन जो उत्पन्न होगी वो होगी पानी में प्रकाशीय अपघटन से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर पानी में प्रकाशीय अपघटन से राइट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो सबसे ज्यादा क्रियाशील धातु आपकी लिथियम है। ऑप्शन नंबर सी लिथियम प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। सीस्मोग्राफ किसका पता लगाने के लिए उपयोगी है? तो सीस्मोग्राफ से भूकंप की तरंगें, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। टिटनेस किस वजह से होता है? तो टिटनेस बैक्टीरिया की वजह से होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है, बैक्टीरिया। समुद्री जल को शुद्ध जल में किस प्रक्रिया द्वारा बदला जा सकता है? तो समुद्री जल को शुद्ध जल में उत्क्रम परासरण द्वारा बदला जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। पौधे ऊर्जा निम्न में से किससे ग्रहण करते हैं? तो पौधे जो ऊर्जा ग्रहण करते हैं वो रासायनिक, ऑप्शन नंबर रासायनिक ऊर्जा के माध्यम से, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। दलहनी पौधे संबंधित हैं, तो जो दलहनी पौधे होते हैं ये आपका लेग्यूमिनो, लेग्यूमिनोसी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी। वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रावण से को क्या कहा जाता है? तो वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रावण को हार्मोन, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हार्मोन राइट आंसर है। एक मेगावाट घंटा एम डब्ल्यू एच किसके बराबर होता है? तो एक एम डब्ल्यू एच तीन गुणित माफ कीजिएगा तीन दशमलव छः दस के ऊपर नौ की घात, यहाँ पर दस के ऊपर नौ की घात है, याद रखिएगा, ठीक है, एक सौ नौ नहीं लिखा, दस के ऊपर नौ की घात जूल राइट आंसर हो जाएगा। तीन गुणित छः दस के ऊपर नौ की घात जूल, याद रखिएगा। अधिकतर कंप्यूटर समझ सकता है, तो अधिकतर अधिकतर जो कंप्यूटर होते हैं ये आपकी अंग्रेजी भाषा को सदस्य समझ सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर अंग्रेजी भाषा राइट आंसर है। नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? तो नाभिक के धनावेशित होने की खोज रदरफोर्ड ने की थी। Option number B right answer है। जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है उस उसे उस पदार्थ का क्या कहा जाता है? तो उसे उस पदार्थ का कहा जाता है ज्वलन ताप। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी ज्वलन ताप राइट आंसर है। तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहा जाता है? तो तत्व का सबसे छोटा भाग परमाणु कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए परमाणु प्रश्न के लिए राइट आंसर है। प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधे द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा नीले और लाल इनका अवशोषण बहुत तीव्र होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। लोह चुंबकीय पदार्थों के भीतर परमाणुओं की असंख्य अति सूक्ष्म संरचनाओं को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है domain. Option number C domain right answer है। अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि नीरजा रोग ये सेब से संबंधित है। Option number A right answer है। लेमार्कवाद का मूल सिद्धांत है, तो लेमार्कवाद का जो मूल सिद्धांत है वो है आपका उपार्जित लक्षणों की वंशागति, ऑप्शन नंबर बी। पित्त का संचय किसमें होता है? तो पित्त का संचय पित्ताशय में होता है। ऑप्शन नंबर डी पित्ताशय राइट आंसर है। हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो हिडकल परियोजना राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इस प्रश्न के लिए कमेंट करके बताइए। चलिए इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हिडकल परियोजना किस पर स्थित है। भूगोल का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको मैं कई बार करा भी चुका हूं, कई बार एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, देखते हैं किस किस को पता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए मैं दो ऑप्शन दे देता हूं आपको, ए और बी में से कोई एक सही है, कमेंट करके बताइएगा, ए या बी। भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं, तो भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार आपके झारखंड में पाए जाते हैं। Option number B Jharkhand right answer हो जाएगा। भारत की जनसंख्या पर जनसंख्या कब 100 करोड़ को पार कर गई थी? तो 100 करोड़ को मई 2000 में 100 करोड़ पार हो गई थी भारत की जनसंख्या, ऑप्शन नंबर ए। प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र कहां पर स्थापित किया गया था? तो सबसे पहला जल विद्युत शक्ति केंद्र ये शिव समुद्र में स्थापित किया गया था, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। मैटूर बांध किस नदी पर बना है? तो मैटूर बांध ये कावेरी नदी पर बना है, option number B right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है? तो तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार आपका राजस्थान में है, option number D Rajasthan right answer है। राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, तो राजाजी राष्ट्रीय पार्क ये एशियाई हाथी का प्राकृतिक आवास है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है? तो साबरमती नदी अहमदाबाद के किनारे बहती है, ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है, ऑप्शन नंबर बी दुग्ध उत्पादन राइट आंसर है प्रश्न के लिए। दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून जो है सबसे पहले केरल में प्रवेश करता है, option number D Kerala right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर शहतूत रेशम की बात हो रही है, ऑप्शन नंबर बी कर्नाटका शहतूत रेशम उत्पादित करता है। टंगस्टन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध डेगाना खान किस राज्य में स्थित है? तो डेगाना खान जो है ये राजस्थान में है, option number C Rajasthan right answer है। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो जायकवाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर है, option number C right answer हो जाएगा गोदावरी नदी। भारत के खनिज के तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो अवसादी चट्टानों में भारत में खनिज के तेल भंडार मुख्यतः पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है।
निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? तो अरुणाचल प्रदेश को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था। Option number C Arunachal Pradesh right answer हो जाएगा। कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच में है। तो जो कुल्लू घाटी है वो धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो बुर्जिल और जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। सारगैसो क्या है? तो सारगैसो ये समुद्री घास है। ऑप्शन नंबर सी समुद्री घास राइट आंसर हो जाएगा। स्वेज नहर जलमार्ग के दोनों सिरों पर स्थित पत्थर युग्म कौन सा है? तो स्वेज नहर के दोनों तरफ पोर्ट सईद तथा स्वेज। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है? तो चंद्रमा जो है ये पृथ्वी का एक चक्कर लगभग लगाता है सत्ताईस दशमलव तीन दिन में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? तो ग्रहों की जो गति का नियम है राइट आंसर हो जाएगा, इसको केपलर ने प्रतिपादित किया। ऑप्शन नंबर बी केपलर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। शनि ग्रह का सर्वप्रथम किस खगोल शास्त्री ने देखा था? तो शनि ग्रह को सबसे पहले देखा था गैलीलियो ने। ऑप्शन नंबर एक गैलीलियो प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस विद्वान ने प्राकृतिक नियमों के आधार पर जनसंख्या सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो प्राकृतिक नियमों के आधार पर जनसंख्या सिद्धांत Malthus, option number B Malthus right answer है। विश्व के कुल व्यापारिक ऊर्जा उत्पादन का सर्वाधिक भाग किस स्रोत से प्राप्त होता है? इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताएंगे, देखते हैं किसको पता है। सबसे ज्यादा विश्व की बात हो रही है, ऊर्जा का उत्पादन सबसे ज्यादा किससे होता है? कमेंट करके बताइए। कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम या परमाणु ऊर्जा, सबसे ज्यादा ऊर्जा का उत्पादन किससे होता है? कमेंट करिए। रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों पर उतरने वाली हवा को संयुक्त राज्य अमेरिका में और कनाडा में क्या कहा जाता है? तो रॉकी पर्वत से जो हवाएं उतरती हैं उनको कहा जाता है चिनूक हवाएं। ऑप्शन नंबर बी चिनूक हवाएं राइट आंसर है। विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का? संयुक्त राज्य अमेरिका। बाकी आपको बता दें कि इन सभी जगहों में पवन ऊर्जा अच्छे से उत्पादित की जाती है। भारत, जर्मनी, भूतपूर्व सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका। डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता होती है, तो डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता होती है निम्न दाब एवं शांत पवन, ऑप्शन नंबर डी। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो किताब उल हिंद इसके जो लेखक हैं वो हैं आपके Al Biruni. Option number A Al Biruni right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से किस नगर को एम्पायर सिटी कहा जाता है? तो एम्पायर सिटी कहा जाता है आपका न्यूयॉर्क को। Option number C New York right answer है। निम्नलिखित में से कौन सी सामुद्रिक नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है? तो कील नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है, ऑप्शन नंबर बी।
संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है आपका एशिया महाद्वीप। यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, विश्व में लावा निर्मित मैदान जो है, मतलब ज्वालामुखी से जो लावा निकलता है, निर्मित मैदान निम्नलिखित में से किस फसल के लिए सर्वाधिक कृषि योग्य है या कृषि की जाती है? तो कपास की कृषि सबसे ज्यादा होती है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी कपास प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। रबड़ किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो रबड़ जो है राइट आंसर हो जाएगा, ये उपज है आपकी ऑप्शन नंबर बी विषुवतीय प्रदेश की उपज है। ऑप्शन नंबर बी विषुवतीय प्रदेश रबड़ प्रमुख तौर पर जो है होता है उसमें। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्यताप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? आइसोहेल रेखा कहलाती है। Option number A isohel right answer है। प्रवाल भित्तियां समुद्री प्रतिरूप हैं, तो प्रवाल भित्तियां ये आपका उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। आकाश का सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो आकाश का सबसे चमकदार तारा है आपका सीरियस। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। स्लेट और संगमरमर कौन सी चट्टान कहलाती हैं? तो स्लेट और संगमरमर ये कायांतरित चट्टानें हैं। Option number C. The great ocean trade मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर गुजरता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, उत्तरी अटलांटिक महासागर। सेकांकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद किन दो देशों के बीच में है? तो सेकांकू द्वीप चीन और जापान इसके लिए स्वामित्व के लिए लड़ रहा है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक देश सर्वाधिक घना बसा है? तो राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश जो है ये सर्वाधिक घना बसा हुआ है। Option number D Bangladesh right answer है। विश्व के शीत मरुस्थलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो जो शीत मरुस्थल है उसको tundra, option number B tundra कहा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा। अल अजीजिया कहां पर स्थित है? तो अल अजीजिया ये आपका सहारा मरुस्थल में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सहारा मरुस्थल राइट आंसर है। विश्व में किस महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? तो आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या अफ्रीका में है। Option number B Africa right answer है। विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है आपका Brazil. Option number B Brazil प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो प्रवाल भित्ति ये आपकी प्रशांत महासागर की प्रमुख विशेषता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। माल्थस के अनुसार जनसंख्या कितने वर्षों में दुगनी हो जाती है? तो माल्थस के अनुसार जो जनसंख्या रहती है ये आपकी राइट आंसर हो जाएगा 25 वर्षों में दुगनी हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी पच्चीस पच्चीस वर्ग प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानस किस नदी की उपनदी है? तो मानस ये ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य में स्थित है? तो पेरियार स्थित है केरल में। Option number D Kerala right answer है। भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है आपकी Godwin Austen. Option number A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नंदा देवी जीवमंडल किस राज्य में है? तो नंदा देवी है उत्तराखंड में, option number D Uttarakhand right answer है। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर है? तो श्रीनगर जो है ये आपकी झेलम नदी के तट पर है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। सियाचिन ग्लेशियर क्षेत्र के ऊपर किसके मध्य झगड़ा है? तो सियाचिन में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये झगड़ा है भारत और पाकिस्तान के बीच में, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है? तो तरबूज, ये जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल है। पनियान तथा इरुला जनजातियां किस राज्य में निवास करती हैं? तो पनियान और इरुला जनजातियां राइट आंसर हो जाएगा, ये आपकी केरल में निवास करती हैं, ऑप्शन नंबर सी। चेन्नई में जोड़ों में वर्षा हो, जाड़ों में मतलब ठंड में वर्षा होती है, तो चेन्नई में ठंड में जो वर्षा होती है वो उत्तरी पूर्वी मानसून से वर्षा होती है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो अरब सागर में माही नदी गिरती है, ऑप्शन नंबर सी माही नदी राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य है Uttar Pradesh, option number A यहाँ पर राइट आंसर है। निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गोदावरी नदी दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है। किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर स्थित है? तो वैली ऑफ फ्लावर ये स्थित है आपका उत्तराखंड में, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो सलाल स्थित है जम्मू कश्मीर में, option number B right answer हो जाएगा। और ये रहा आपका आज का आखिरी क्वेश्चन, इसमें आपसे पूछा गया है भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीतकाल में इनमें से क्या होता है? शीतकाल में वर्षा कैसे होती है? भारत का जो उत्तर पश्चिम भाग है शीतकाल में वर्षा किससे होती है? एक काम करें, दो चार क्वेश्चन और करा देता हूँ, दो चार क्वेश्चन ही बचे हैं। तो देखिए इसमें आंसर हो जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ कि शीतकाल में वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभों से, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। विभाजन के विभाजन के कारण भारत का कौन सा उद्योग बुरी तरीके से प्रभावित हुआ? तो जूट और रुई का उद्योग सबसे बुरी तरीके से विभाजन के कारण प्रभावित हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपकी नकदी फसल है तंबाकू, ऑप्शन नंबर डी तंबाकू राइट आंसर हो जाएगा। और आपको कमेंट करके बताना है कि धान की खेती सबसे ज्यादा किस राज्य में होती है? धान उत्पादक राज्य, सबसे बड़ा धान उत्पादक राज्य आज की श्रेणी में, यदि आपको नहीं पता गूगल करके बताइए, लेकिन आज की स्थिति में सबसे ज्यादा धान कहाँ पर प्रोड्यूस होता है, उत्पादक हो, उत्पाद, उत्पाद होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। दोस्तों आपको ऐसे ही और वीडियो देखने हैं, चैनल पर जाइए, बहुत सारे ऐसे वीडियो पड़े हैं, पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट में आपके सौ सौ क्वेश्चन कराए हैं मैंने mcq। यदि आपको वीडियो देखना है तो प्लीज़ जाइए चैनल पर और ज़रूर देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।